बचपन में राजा रानियों की बहुत सारी कहानियां हम अक्सर सुनते हुए आए हैं, पर आज जो मैं एक अनोखे राजा की कहानी आप लोगों को सुनाने वाली हूं वो थोड़ा सा सनकी टाइप का है और उसे किसी से कोई मतलब नहीं है। वो जितना प्यार खुद से करता है उतना प्यार किसी से नहीं करता। इतना सेल्फिश राजा मैंने तो अपनी लाइफ में नहीं देखा, शायद आप लोगों ने भी ना देखा हो। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Bhumika Chauhan, आप सब है Bhumika Chauhan English चैनल पर। आज की ये जो क्लास होने वाली है मजेदार होने वाली है, क्योंकि एक ऐसे सनकी और सेल्फिश राजा के बारे में हम बात करने वाले हैं जो अपने फायदे के लिए, अपनी जान की रक्षा के लिए अपने गांव वालों को, अपनी प्रजा वालों को, अपने सेनापतियों को, अपनी बीवी को, अपने बच्चों को, जानवरों को, किसी को नहीं बख्शता, पर है बहुत चमत्कारी किस्म का। आइए शुरू करते हैं जल्दी से फटाफट इस चैप्टर की summary. The story begins with a declaration about its hero, the Maharaja of Pratibandhapuram. तो ये जो कहानी है ये शुरू होती है किसकी घोषणा से? हीरो की घोषणा से। कौन है वो हीरो? महाराजा। कहाँ के? प्रतिबंधपुरम के। जी हाँ, क्या है ये कहानी कि एक बहुत ही लंबे लिस्ट है, पूरा अलग-अलग नाम उसे दिए गए, क्योंकि ना बहुत महान राजा था, योद्धाओं का योद्धा, राजाओं का राजा, ठीक है, वीरों का वीर, शूरवीर, पता नहीं क्या क्या, जबरदस्त चमत्कारी राजा। कैसे? As but in the end it is often shortened to the Tiger King. तो बहुत सारे नाम उसे दिए गए, जिलानी जंग जंग बहादुर नाम दिया गया, ठीक है, पर एट द एंड शॉर्ट में बोले तो उसको बुलाया जाता था the tiger king, बाघ राजा। क्यों यार? टाइगर अक्सर टाइगर किंग के रूप में उसको मतलब छोटा कर दिया, उसका नाम ऐसे बुलाया जाता था। क्यों बुलाया जाता था? क्या रीजन था? कुछ तो रीजन रहा होगा। अब स्ट्रॉन्ग था टाइगर जितना या कोई और बात थी? कोई और ही बात थी। देखो क्या बात थी। यहां पर हमारे जो नैरेटर हैं वो कहीं ना कहीं एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि यार इसका ना ये नाम पड़ा तो पड़ा कैसे, क्या रीजन था, क्यों इसको नाम दिया गया, क्या इतना वीर था क्या ये? And nobody, not even the Stuka. Stuka पता है क्या है? स्तूका पता है क्या है? स्तूका एक तरीके से फाइटर प्लेन है, ठीक है। वो कह रहे हैं आज मेरे ऊपर कोई बम भी गिरा देगा ना स्तूका से, मेरे को तो भी, तो भी कोई नहीं रोक सकता इस कहानी को बताने से। तो बहुत मजाकिया किस्म में ये कहानी सुनाते हैं, ठीक है। Can throw me off track, कि मुझे आज मेरे ट्रैक से, मतलब ये बताने से कोई नहीं रोक सकता कि आखिरकार टाइगर किंग का नाम टाइगर किंग पड़ा कैसे। आज तो ये कहानी मैं सुना कर ही रहूंगा। Before he begins, the narrator informs readers that they can never meet the Tiger King. कहानी शुरू करने से पहले ही हमारे नैरेटर ने बोल दिया, बोले देखो मैं उसके बारे में जो जो चीजें तुम्हें बताऊंगा ना, उसके बाद हो सकता है तुम्हारा उससे मिलने का मन करे, पर मैं तुम्हें पहले ही बता देता हूं कि तुम उससे मिल नहीं सकते। क्यों नहीं मिल सकते? क्योंकि वो मर चुका है। For he has already died. अब यार कहानी का क्लाइमेक्स पहले ही कौन बताता है, पर यहां पर बता दिया। क्यों? क्योंकि कहानी इस क्लाइमेक्स से ज्यादा इंटरेस्टिंग है। Yes, and he will only reveal how it happened at the end of the tale.
कि कैसे कहानी के अंत में ये हुआ, कैसे कहानी इस बारे में है कि ये राजा मर जाता है, पर कहानी क्या है मरने के पीछे, वो ही इंटरेस्टिंग है, मरना इतना इंटरेस्टिंग नहीं है। चलिए, the moment the Tiger King was born, it was foretold by astrologers that he would be the greatest narrat-, uh, warrior. Uh, he would be the greatest warrior there was, but the star under which he was born signifies that he would die. Uh, कहने का मतलब ये हुआ कि जिस क्षण टाइगर किंग का जन्म हुआ, पहले से ही एक फोरटोल्ड, पहले ही भविष्यवाणी कर दी गई। किसके द्वारा? एस्ट्रोलॉजर्स के द्वारा। क्या भविष्यवाणी कर दी गई कि भाई he would be the greatest warrior there was, कि आज तक ऐसा वॉरियर हुआ नहीं, ऐसा योद्धा आज तक हुआ नहीं, ग्रेटेस्ट सुपरलेटिव डिग्री, महान बनेगा ये, बहुत बड़ा योद्धा बनेगा ये। पर जिन तारों के अंडर इनकी, अब ये जो एस्ट्रोलॉजर्स ये होते हैं ना कि इस तारे इस नक्षत्र के अनुसार ये होगा वो होगा, तो बोलते पर ये इसके ग्रह तारे जो है ना जिसके अंडर ये पैदा हुआ है, बोले इसको मरना पड़ेगा। अब यार एक बात बताओ, तुम किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाओ हाथ दिखाने की, आए मेरी किस्मत देख के बताओ ना, और वो तुम्हें बोले कि तुम बेटा एक दिन मर जाओगे, तुम्हें गुस्सा आएगा नहीं आएगा? तुम बोलोगे ये क्या बात बता रहे हो भाई, कोई नई बात बताओ, ये तो सबको पता है जो इस पृथ्वी पर आ गया उसे एक ना एक दिन तो मरना ही है, तो इसमें क्या नया है? नया है। इतने में पता है ये सुन के बाकी कोई ये सवाल करता तो मान सकते थे, टाइगर किंग ने ये सवाल किया एक छोटे से, अ, केवल दस दिन के बच्चे। दस दिन का बच्चा रोता है, तुम्हें याद भी है दस दिन के थे तुम क्या करते थे? नहीं ना। टाइगर किंग बोला, और बोला भी तो ऐसे नहीं ए उ ई आ आ उई आ आ उई आ, आ, प्रॉपर बोला, और प्रॉपर ये भी नहीं कि तोतला बोल रहा हो, नहीं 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 नहीं, बोला क्या कि अरे ये कौन सी आपने नई बात बता दी है, मैं मरूंगा कैसे ये बताओ तो मैं मानू तुम्हें। समझदारी वाली बात बोला, वरना दस दिन के बच्चे को क्या पता मरना जीना क्या होता है। सारे वहां पर आंख फटी रह गई लोगों की, बोले ये क्या है। He asked the astrologer the manner of death. बोले मेरे को ये बता मरूंगा कैसे, मरूंगा ये ठीक है, since everyone on the earth would have to die someday, क्योंकि हर किसी को जो भी इस पृथ्वी पर आया एक ना एक दिन तो मरना ही है। There were, oh, they were all amazed, सब ऐसे हो गए भाई साहब ये क्या होगा, दस दिन का अपन तो ऐसे दूर रहो यार, पकड़ो जादू। And at the fact an infant had spoken coherent words. Coherent words मतलब तुतला नहीं रहा, अटक नहीं रहा, सुसंगत शब्द बोल रहा है एकदम बढ़िया जमे हुए, दांत नहीं है उसके मुंह में फिर भी।
It, it is explained that the Tiger King was born under the star of the bull. तो भैया एस्ट्रोलॉजर ने बोला कि देखो तुम्हारा जो स्टार है ना वो बुल है और टाइगर और बुल की नहीं बनती, तो तुम्हारी जो डेथ होगी ना वो टाइगर की वजह से होगी। ये बोल दिया उन्होंने साफ। तुम्हारा शत्रु कौन है? टाइगर है तुम्हारा शत्रु। Hence death would come from a tiger, कि तुम्हारी जो मृत्यु आएगी वो एक टाइगर के जरिए आएगी। ठीक है भाई, वो एक चमत्कार हुआ था जब वो दस दिन के थे। ठीक है। And rather than being terrified, the infant let out a growl and announced that tiger should beware. और तुम सोचो कितनी जबरदस्त बात हुई, जैसे उसे पता चला ना कि टाइगर से उसकी डेथ होगी, तो रोने डरने क्यों वो टाइगर से मरूंगा मैं, दस दिन का बच्चा चिल्ला के ये बोलता है कि सारे के सारे टाइगर्स क्या हो जाते हैं, गुर्राता है जोर से, शेर की तरह, एक वॉरियर की तरह, कि सारे के सारे जो बाघ हैं उन्हें अब सावधान रहना चाहिए क्योंकि मैं आ रहा हूं, स्वागत नहीं करोगे। This is only a rumour. अब नैरेटर बोलते थे कि यार ये ना अफवाह थी, मुझे भी नहीं पता ऐसा हुआ या नहीं हुआ, पर ये गांव में एक अफवाह थी। अब धीरे धीरे हमारे राजा जी बड़े हुए, ठीक है, तो पहले तो सब नॉर्मल था, वो एक ही चमत्कार हुआ जो हुआ, उसके बाद कोई चमत्कार नहीं हुआ। राजा जी बड़े हुए, जैसे जैसे बड़े हुए तो उनके कानों में यह बात पड़ी कि बचपन में ऐसा हुआ था, एस्ट्रोलॉजर ने ऐसा कहा था। But based on the way he died, the narrator thinks it may have been true. पर जिस प्रकार से राजा की मृत्यु हुई ना, तो नैरेटर को भी लगता था कि ये जो अफवाह है ये सच है, ऐसा लगता था उसको। ठीक है, अब अफवाह तो पता चल गई आपको क्या थी। अब हुआ क्या एक्चुअल में, सेकंड सेक्शन में कहानी के नैरेटर डिस्क्राइब करते हैं किंग्स जंग जंग बहादुर ग्रोथ। भाई हमारे जो जिलानी जंग जंग बहादुर है उनकी ग्रोथ की पालन पोषण कैसे हुआ, एकदम अंग्रेजी स्टाइल में पालन पोषण हुआ, अंग्रेजी गाय का दूध पीते थे, अंग्रेजी नैनी संभालती थी, अंग्रेजी पिक्चर्स देखते थे, सब कुछ एकदम अंग्रेजी। He grew up drinking English milk, being tutored by an Englishman, पढ़ाया भी जाता था तो एक इंग्लिशमैन के द्वारा, watching English films and having an English nanny. इसके जरिए नैरेटर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं कि उस समय पर ब्रिटिशर्स का राज था, तो हम कितना ज्यादा इन्फ्लुएंस थे उनसे, ये बताना चाहते हैं। हमारा उनके ऊपर कितना प्रभाव था कि हम अपना कल्चर छोड़ के सब कुछ उन लोगों के अकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर दिए थे। However, everyone in the kingdom remembered the prophecy. पर अब भविष्यवाणी, प्रोफेसी, भविष्यवाणी सबको याद थी, पूरे साम्राज्य में, पूरे किंगडम में सबको मालूम था कि ऐसा ऐसा हुआ है। अब चाहे अफवाह हो चाहे कुछ भी हो।
The Maharaja didn't think there was anything wrong with killing tigers in self defence. अब देखो, किसी भी जानवर को मारने का कुछ तो एक्सक्यूज देना पड़ेगा, ठीक है। तो राजा कहते हैं कि यार देखो, अपने डिफेंस में तो तुम अगर गाय को भी मार दोगे ना तो वो भी सही है। वो एग्जाम्पल देना चाहता था कि मैं जो ये कर रहा हूं, मैं जो अब टाइगर को मारूंगा वो मैं अपने डिफेंस में कर रहा हूं, क्योंकि मुझे तो खतरा है इससे, ठीक है, क्योंकि गाय को मारना तो अपने आप पाप होता है, पर यह बोला जाता है कि अगर वो आपके ऊपर अटैक कर रही है या कुछ कर रही है तो अगर आप अपने सेल्फ डिफेंस में ऐसा कुछ कर देते हैं तो वो गलत नहीं है। तो वो यहां पर अपनी चीज को ना जस्टिफाई यही कह के कर रहे हैं कि मैं अगर अपने डिफेंस में किसी एनिमल को मारता हूं तो then that is not a crime at all. And so he went on a tiger hunt. चले गए भाई टाइगर के शिकार पे। He sent for the astrologer to show him his first kill. मार दिया टाइगर। एस्ट्रोलॉजर को दिखाया, बोले देख तू तो बोल रहा था टाइगर से मारूंगा मैं, ये पड़ा टाइगर, अब बोलना। To which the man replied that it is the hundredth the Maharaja had to be careful about. तो वो एस्ट्रोलॉजर भी, मेरे को तो लगता है पागल ही था, क्या किया, क्या कहा उसने, उसने राजा को ये बोल दिया कि पहले टाइगर से कुछ नहीं होगा, सौवां टाइगर है ना उससे तुम्हारी जान को खतरा है। अब एक बात बताओ, सौवें टाइगर से खतरा है, तुम्हें क्या जरूरत है? सौवें से खतरा है ना, सौ टाइगर मारने पड़ेंगे उसके लिए, मारो ही मत ना। पर ऐसे कैसे, राजा को तो दिखाना था ना मैं राजा हूं, आई I am powerful, है ना, घमंड दिखाते, अपना शो ऑफ दिखाते कि कितने ज्यादा घमंड में चूर थे वो कि उन्होंने किसी भी चीज के बारे में नहीं सोचा, इन्वायरमेंट के बारे में नहीं सोचा। That is the hundredth of the Maharaja had to be careful about. The astrologer on Maharaja's prodding promised monotonously that if the hundredth tiger was killed, he would shave off his hair, burn his books and become an insurance agent. अब देखो यार, एस्ट्रोलॉजर अपनी बात को लेके ना बहुत एकदम सीरियस था। महाराजा बोलता है मैं तेरी बात कैसे मान लूं, तो वो बोलता है कि अगर ये सही नहीं हुआ ना, मैं अपनी चुटिया काट दूंगा, मैं अपनी सारी एस्ट्रोलॉजी की किताबें फूक दूंगा, मैं इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊंगा। मजाक की बात पे कि भाई मैं सब कुछ छोड़ दूंगा, इतना ज्यादा शोरूम है। तो उकसाने पर नीरसता से वादा किया कि अगर सौवां बाघ मारा गया, क्या महाराजा प्रॉडिंग, प्रॉडिंग मतलब उकसाना, प्रॉमिस किया उसने मोनोटोनसली नीरसता से कि अगर सौवां टाइगर मारा गया और आप नहीं मरे उसके जरिए तो वो अपने बाल शेव कर देगा, अपनी किताबें जला देगा और एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाएगा। मतलब मैं आज तक की सारी पढ़ाई को पानी में डाल दूंगा पर मेरी भविष्यवाणी गलत नहीं हो सकती। This is the truth, ठीक है।
In the third part of the story, the narrator said tiger hunting was banned for anyone except the Maharaja. अब अगला जो पार्ट आता है ना कहानी का, उसके अंदर टाइगर किंग ने क्या कहा, बोले देखो यार मेरे अलावा ना कोई भी टाइगर हंटिंग नहीं कर सकता, साफ बात है, जितने टाइगर मारूंगा मैं मारूंगा, कोई भी टाइगर हंट नहीं करेगा, जितने भी टाइगर मारूंगा मैं मारूंगा और कोई नहीं मारेगा, क्योंकि वो सौ टाइगर मारने थे। ठीक है, कर देता है वो अपनी कहानी शुरू। ठीक है, who would prioritize it above everything. Sometimes he fought tigers with his bare hands and won. तो बोले कि मैं अब सब चीजों से बढ़कर मेरे लिए अब ये चीज है, मैं अपने साम्राज्य पे बाद में ध्यान दूंगा, बीवी बच्चों पे बाद में ध्यान दूंगा, सब चीजों में बाद पे ध्यान, सब चीजों पे बाद में ध्यान दूंगा, अभी मेरे लिए प्रायोरिटी पे यही है। और कभी-कभी वो टाइगर्स से लड़ा, निहत्ता लड़ा और जीता। तो मतलब ब्रेव था, वॉरियर था, योद्धा था, शूरवीर था, पर मुझे लगता है बेवकूफ भी था, है ना। Another time a British officer who loved tiger hunting wanted to do so in Pratibandhapuram, to which the Maharaja firmly refused. अब उस समय ब्रिटिशर्स का तो राज था ही, तो ये लोगों को ना पहले शो ऑफ का बहुत क्रेज था, ऐसे ऐसे फोटोज खिंचाने का बहुत क्रेज था। तो एक आता है ब्रिटिशर, बोला यार तू ऐसा कर, मेरे को भी एक टाइगर मारना है और मेरे को फोटो चाहिए उसके साथ। तो इसने तो बैन कर रखी थी टाइगर हंटिंग, ये बोला देख ब्रो मैं तो नहीं दे सकता तेरे को ये चांस। अब अगर ऐसा बोलेगा तो ब्रिटिशर गुस्सा हो जाएगा, ब्रिटिशर गुस्सा हो जाएगा तो उसकी गद्दी छीन लेगा, कर सकता है। पर अब राजा सोचा कि यार मना तो कर दिया, उस ब्रिटिशर ने ऑफर भी दिया, बोले ऐसा कर सुन देख तू ना तू मार ले, मेरी फोटो फोटो खिंचा दे। बोला मैं नहीं खिंचाता। बोला आज तू आया कल को दस और आ जाएंगे फोटो खिंचाने के लिए, मेरे बस की नहीं है, मैं अपना ये करूं या तेरी फोटो खिंचवाने में लगूं यहाँ पे। कहने का मतलब राजा ने मना कर दिया। राजा बोला नहीं मतलब नहीं, नो मीन्स नो, नहीं होगा ऐसा। On declining the Englishman's request, his throne was in danger. अब अंग्रेज का रिक्वेस्ट आपने डिक्लाइन कर दिया, आपकी गद्दी खतरे में आ गई। राजा बोला अब कुछ तो करना पड़ेगा। राजा ने सोचा यार अगर इसको ठीक करना है ना ब्रिटिशर को, तो इसकी बीवी को फंसाते हैं। तो उसने क्या किया, खूब सारी हीरे की अंगूठियां मंगवा ली। अब ब्रिटिशर्स तो थे ही लालची, आए इसीलिए थे लूटपाट करने के लिए यहाँ पे गरीब। तो after a meeting the Maharaja decided to appease the situation by requesting a sample of 50 expensive rings from a famous jeweler. तो उन्होंने एक बहुत ही फेमस जूलर से कुछ 50 रिंग्स मंगवाई, ठीक है, बहुत एक्सपेंसिव रिंग्स मंगवाई, और इस सिचुएशन को कंट्रोल में करने के लिए उन्होंने क्या किया, सिचुएशन को अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश की। हाँ, इधर की तरफ है, हिंदी में भी लिखा हुआ है if you guys want. He sent them all to the Englishman and his wife, expecting the wife to choose one or two as a gift. और उसने क्या किया, सारी की सारी जो है वो उस अंग्रेज की बीवी को पहुंचा दी। दुरा, दुराई सैनी नाम आपको दिखेगा जब चैप्टर पढ़ोगे ना, दुराई सैनी बीवी उसकी।
ठीक है, तो बोले ठीक है भाई। अब वो तो आए यहाँ पे इसीलिए थे, पचास की पचास अंगूठी रख ली। उसको लगा था एक दो ले लेगी, तीन ले लेगी, चार ले लेगी, हद से ज्यादा वापस कर देगी, बाकी पचास की पचास रख ली। However, she responded by thanking him for all 50. पचास अंगूठियां रख के बोल रही धन्यवाद। The Maharaja lost 3 lakhs in the exchange but protected his kingdom. तो महाराजा को कहीं ना कहीं तीन लाख रुपए देने पड़ गए, ठीक है, पर साम्राज्य बच गया, गद्दी बच गई, थ्रोन बच गया। अब आगे क्या हुआ, Maharaja desires to marry a girl from a region of high tiger population so that he can continue his hunt there. अब पता है रीजन क्या था, बहुत सारे टाइगर्स वो मार चुके थे, ठीक है, सत्तर कुछ टाइगर वो मार चुके थे, अपने एरिया के टाइगर खत्म हो गए। अब प्रॉब्लम में आ गए, बोले कि अब मेरे एरियाज के टाइगर तो खत्म हो गए, आखिरकार मैं करूँ तो अब करूँ क्या। तो उसने अपने सेनापति को बोला कि भाई देखो ऐसे ऐसी बात है, और कोई ऐसी आसपास का स्टेट ढूंढो जहां पर बहुत सारे टाइगर्स हो, फिर वहां पर कोई ऐसा घर ढूंढो जहां पे मैं शादी कर सकता हूँ, ठीक है, तो अपन टाइगर्स के लिए शादी कर लेंगे। अब शादी भी टाइगर्स के लिए कर रहा है, बस बहुत सारी लिस्ट बनाई गई सारी लड़कियों की, फाइनली वो लड़की मिल गई, ठीक है, शादी कर ली। अब जितनी बार भी जमाई राजा जाते अपने ससुराल, तीन चार टाइगर लपेट आते, बढ़िया, मना भी नहीं कर सकते जमाई राजा को तो। Father in law, there are 99 tiger skins hanging in his palace. अब पूरे निन्यानवे टाइगर्स की खाल लटकी हुई है उसके पैलेस में, शो लगा रखा उसने पूरा कि देखो निन्यानवे टाइगर, पर अब एक टाइगर बाकी और हर जगह टाइगर खत्म हो चुके हैं, अब कहीं टाइगर नहीं बचे। अब अपने ससुराल के भी खा गया सारे, खुद के तो खाए खाए। The Maharaja lived in worry, longing to kill the last tiger. अब टेंशन में, प्रॉब्लम में, अब क्या करूं, कैसे करूं, कहां से लाऊं आखिरी टाइगर, तो बहुत ज्यादा ऐसा हो गया मतलब। तो उसे ना बीच में फिर एक खबर सुनाई में आती है कि ना यार आजकल ना शीप जो है वो गायब हो रही है। तो वो सोचा यार अगर शीप गायब हो रही है तो टाइगर ही कर रहा होगा शिकार, उसे ये लगा। तो बोला आसपास जरूर कोई है, हम ढूंढ सकते हैं उसको, ठीक है। But it was not easily found, मिल नहीं रहा था पर किसी को। Maharaja refused to leave the forest till it was found. महाराजा जिद पे आ गया, बोले मैं जंगल ही छोड़ के नहीं जा रहा जब तक मुझे मिल नहीं जाता, मैं यहीं रहूंगा। वहां पे लोगों पे टैक्स वैक्स बढ़ा दिया और पता नहीं क्या क्या कर दिया, बुरा हाल कर दिया। अब उसके सेनापति को समझ में आ गई थी ये बात, बोले यार ये तो ऐसे तो गड़बड़ हो जाएगी यार बहुत ज्यादा। क्यों हो जाएगी गड़बड़? बोले यार वो नौकरी की धमकी दे दी, बोले मैं तेरे को नौकरी से निकाल दूंगा अगर मुझे नहीं मिला तो। सबकी नौकरियां खतरे में आ गई थी, गांव वालों का बुरा हाल हो गया था। तो उसे लगा यार कुछ तो करना पड़ेगा, ये राजा तो हो गया पागल, ठीक है। And in his mounting anger many officers lost their jobs. बहुत सारे ऑफिसर्स अपनी नौकरी खो चुके थे क्योंकि गुस्सा बढ़ता जा रहा था, हर किसी को तकलिया तकलिया कर देते थे, निकाल देते थे, निष्कासित कर देते थे।
He demands the Diwan, Diwan sorry, हम मैं बार बार जो सेनापति बोल रहे हैं Diwan, to double the land tax. वहां पे जो लैंड का टैक्स था वो भी डबल कर दिया। To which he replies that the people would be upset and their kingdom would fall prey to the Indian National Congress. ठीक है, और वो बोला यार ये ऐसा मत करो सर जी, ऐसा मत करो, ठीक है, लोग बहुत नाराज होंगे और आपका जो साम्राज्य है कहीं ना कहीं शिकार बन जाएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस का। But when the Maharaja threatens his job, the Diwan has no choice. पर महाराजा बोलते हैं तेरे को भी जाना है क्या तेरी जॉब से, है जो कह रहा हूं वो करना, या तू भी निकलना चाहता है अपनी नौकरी से। Knowing that the peace of the kingdom depended on the Maharaja killing the final tiger. अब समझ गया था दीवान, दीवान बोल रहा कि यार सीधी सी बात है, जहां मैं सेनापति बोल रही थी ना, दैट्स दीवान, मेरे दिमाग में सेनापति आ रहा था बार बार। अब ये जानते हुए कि जो पीस है, जो शांति है किंगडम की, डिपेंडेड ऑन the महाराजा, महाराजा सौवा टाइगर मारेंगे तब जाके साम्राज्य में शांति बैठेगी, बनेगी, तब कुछ ना कुछ तो बोले मुझे करना पड़ेगा इस चीज के लिए। The Diwan took it upon himself to capture it and place it in front of the Maharaja to kill. तो भाई दीवान ने ना ये रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर ले ली, बोले मैं लाऊंगा टाइगर। तो वो बूढ़ा सा एक टाइगर उठाकर लाता है, उसने ये बीड़ा उठाया, दीवान और उसकी वाइफ ने टाइगर ढूंढा and shove it into the car, गाड़ी में डाला, letting it out only when they are near the Maharaja. और उन्होंने ये डिसाइड कर लिया था कि उन्होंने कहीं नेशनल पार्क वगैरह से मंगवाया था, ठीक है, अपने घर में छुपा रखा था। तो उन्होंने फाइनली क्या किया, अब वो टाइगर बोले कि यार इसको तो ले जाना पड़ेगा, बूढ़ा सा टाइगर था, उसको डाल दिया गाड़ी में, ले गए और सोचे महाराजा के पास ले जाके हम इसे छोड़ देंगे। The tiger stands humbly in front of the Maharaja who kills it with joy and rejoices over his triumph. बूढ़ा सा टाइगर था, वहां जाके खड़ा हो गया, उसे पता भी नहीं था। राजा उसे देख के खुश हो गया, राजा ने गोली चलाई, गोली जैसे ही चलाई टाइगर धम। पर पता है क्या हुआ था, खुशी खुशी वो तो सोचे जीत गया मैं, सौवां टाइगर भी मार दिया, मुझे कोई नहीं मार सकता, अपनी जीत पर बहुत खुश। The tiger's body is taken to the kingdom in a grand procession as the king has finally completed his war. Tiger की लाश को लेके जाया गया पूरे प्रॉपर उसके साथ, ठीक है, उसका जुलूस निकाला गया प्रॉपर, और बोले यहाँ पे इसका पूरा वो स्मारक बनवाया जाएगा, सब किया जाएगा। बोले ठीक है। हाउएवर आफ्टर ही लेफ्ट, जब वो वहां से उसे मार के निकले था, तो जो हंटर्स थे साथ में उनके, वो पास गए टाइगर के, और उन्हें यह एहसास हुआ कि ये मरा नहीं है, ये केवल गोली पास से निकल के गुजर गई तो ये डर के मारे बेहोश हुआ है, मरा नहीं है। अब उन्हें लगा राजा को बताएंगे तो राजा गुस्सा करेगा, नौकरी चली जाएगी, खुद ही मार दिया। इसका मतलब 99 टाइगर ही मरे थे, राजा से सौवां टाइगर अभी मरा नहीं था।
अब यहाँ पर they were afraid of telling the Maharaja, डर रहे थे for they might lose their job, क्योंकि उनकी नौकरी चली जाएगी। और उन्होंने टाइगर को वहाँ पर शूट कर दिया, ले गए उसको वहाँ पर डाल के, और बढ़िया टाउन में बीच में उसका पूरा गुंबद उम्बद जुलूस वुलूस लगा के उसका पूरा स्मारक बनवाया गया और सब ठीक। अब राजा ने बहुत समय से अपने परिवार के ऊपर ध्यान नहीं दिया था, है ना। तो अब उनके बेटे का आ रहा था बर्थडे। थ्री डेज लेटर, तीन दिन बाद, the Maharaja was planning for his son's third birthday, कि बेटे का तीसरा बर्थडे है, तो उन्होंने एक लकड़ी का टाइगर खरीदा, ठीक है। पर वो जो टाइगर था sold at three hundred rupees when in reality its quality was worth just a few annas. दुकान पे गए, दुकानदार से पूछते हैं भाई क्या लूं क्या लूं, कहीं देर समझ नहीं आता, लकड़ी का टाइगर दिखता है, बोले ये दे दो लाओ। दुकानदार सोचता है सस्ता बताऊँगा तो राजा नाराज होगा, तीन सौ का बता देता हूँ। राजा बोले अच्छा ठीक है तीन सौ का है, ऐसा कर तेरी तरफ से गिफ्ट। कहने का मतलब राजा था वो, फिर भी दे सकता था पैसे, नहीं दिए। समझ रहे हो? तो ये छोटी छोटी चीजें दिखाई गई है भ्रष्ट की। तो अब वो जो वुड थी ना, वो अच्छे से वो नहीं थी, घिसी हुई नहीं थी, स्मूथ नहीं थी, उसमें वो फांस निकली हुई थी लकड़ी में जो निकली रहती है, ठीक है। अब किंग जब अपने बच्चे के साथ खेल रहा था तो वो एक फांस, स्प्लिंटर मतलब स्प्लिंटर्ड हिज हैंड, वो फांस जो है उसके हाँ उंगली में चली गई। अपन भी किसी लकड़ी की चीज से खेलते तो वो लकड़ी अंदर चली जाती है हाथ वाथ में, वो उसके हाथ में चली जाती है, वो उसे निकालता है, फेंक देता है and continue to play with the prince, और अपने बेटे के साथ खेलने लग जाता है। पर अगले दिन क्या होता है, उसके हाथ के अंदर इंफेक्शन फैल जाता है और वो इंफेक्शन फैलता फैलता उसके पूरे हाथ में फैल जाता है। डॉक्टर्स बुलाए जाते हैं, तीन फेमस सर्जन्स बुलाए जाते हैं, वो ऑपरेशन करते हैं और जब वो ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकलते हैं तो कहते हैं क्या, successful operation successful, Johnny Lever की तरह ऑपरेशन सक्सेसफुल मतलब मतलब राजा मर गया। सौवें टाइगर का जो ऑपरेशन था, <laughs> मिशन था, वो सक्सेसफुल हो गया। Raja is gone, Raja is dead, मर गए राजा जी। और इस तरीके से सौवें टाइगर ने अपना बदला ले ही लिया Tiger King से। मजा आया कहानी में? अच्छी थी ना? खुद से रीड जरूर करना, ठीक है। तो ये तो थी समरी इस चैप्टर की। आशा करती हूँ आप लोगों को मजा आया होगा, एंजॉय किया होगा। एंड अब आपसे मुलाकात होगी अगली क्लास में। कमेंट सेक्शन में अगला चैप्टर आपको कौन सा चाहिए जरूर बताइएगा। तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.